Hello everyone, I am Sulekha Sahu, welcome on my channel Sugyan The Ray of Knowledge, जहां पे आपको job, PhD, UGC NET and other kind of educational updates मिलती है। और इसी चैनल पर हम UGC NET first paper और सेकंड पेपर की स्टडी भी करते हैं। और यहाँ पर शुरू से ही एक महत्वपूर्ण सवाल जवाब सेशन होता है, जिसमें हम आपके बहुत सारे सवाल के जवाब दे चुके हैं। आप भी हमसे अपने सवाल पूछ सकते हैं जो कि आपके career, job, education, UGC NET first paper, second paper, scholarship से रिलेटेड होने चाहिए। तो इसी क्रम में आज हम लोग अपने वीडियो में बात करने वाले हैं स्कॉलरशिप के बारे में। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑल कैटेगरी में ज़रूर प्रेस कीजिएगा, ताकि आपको मेरे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन अपने मोबाइल स्क्रीन पर टाइम टू टाइम मिलती रहे। तो जैसा कि जब से NTA ने जो है कि नोटिफिकेशन रिलीज़ किया है स्कॉलरशिप वाली, N F O B C, N F S C, तो ये सारी जो कैटेगरीज है, तो मैडम ये क्वेश्चन कि मुझे कैसे मिल सकता है, कैसे अप्लाई करना है, क्या करना है, किन किन लोगों को किस श्रेणी में करना है, तो इस पे ऑलरेडी मैंने N F S C, N F O B C, N F S T, इन सभी की वीडियोस मैंने पहले ही बना दी है। अगर आपकी छूट गई है तो आप आई बटन पर जा कर के वीडियो देख सकते हैं। और मेरी दो प्ले लिस्ट है, टेक्नोलॉजी बूस्ट your knowledge और स्कॉलरशिप, वहाँ से जाके आपको स्कॉलरशिप भरना कैसे है और साथ ही साथ में जो है कि कौन कौन सी स्कॉलरशिप कब आती है, ये सभी चीज़ें आपको वहाँ पर डिटेल में मिल जाएंगी उन वीडियोस में। उसका भी प्लेलिस्ट का लिंक मैंने आई बटन पर दे दिया है, वहाँ से आप देख सकते हैं। अपने इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मौलाना आज़ाद नेशनल फेलोशिप के बारे में कि ये किन कैंडिडेट को मिलती है। तो चलिए बिना देर किए हुए हम शुरू करते हैं आज की वीडियो और टॉपिक पर बात करते हैं। ये फेलोशिप जो है मौलाना आज़ाद नेशनल फेलोशिप, ये फेलोशिप छः माइनॉरिटीज़ कम्युनिटीज़ जो होती हैं उनको प्रोवाइड कराई जाती है, यानी अल्पसंख्यक, ठीक है, उनको प्रोवाइड कराई जाती है। बुद्धिस्ट, क्रिश्चियन, जैन, पारसी, सिख और मुस्लिम, इन कम्युनिटी से जो भी अभ्यर्थी स्टूडेंट्स बिलोंग करते हैं वो इस फेलोशिप के लिए अप्लाई कर सकते हैं, बशर्ते कि उनका नेट होना चाहिए, ठीक है, नए नियम के अनुसार। और ये जो फेलोशिप है वो एमफिल और पीएचडी के लिए प्रोवाइड कराई जाती है, या यूँ कहें कि शोध को बढ़ावा देने के लिए प्रोवाइड कराई जाती है। अगर आप एमफिल और पीएचडी करेंगे तो ऑटोमेटिकली शोध को बढ़ावा मिलेगा। ये फेलोशिप पीएचडी में पाँच साल के लिए प्रोवाइड कराई जाती है, ठीक है, जिसमें आप रेगुलर मोड में पीएचडी करते हैं समय समय पर अभ्यर्थियों से आवेदन मांगे जाते हैं, जिसमें कि जब आवेदन मांगे जाते हैं तो अभ्यर्थी, जो इच्छुक अभ्यर्थी होते हैं, स्टूडेंट्स होते हैं, वो आवेदन करते हैं इस फेलोशिप के लिए और जो भी सेलेक्ट होते हैं उन सभी का नाम जो है पीडीएफ बनाकर लिस्ट में, जैसा कि आपने इस बार भी देखा है, NTA की वेबसाइट पर अपलोड करते हैं और उसी का नोटिफिकेशन आपको मिला है। और एक जो सवाल है कि ए, हम नेट है, हम जेआरएफ है, मेरा इसमें नाम नहीं है, तो मैं एक चीज़ कहना चाहती हूँ, जिनका नेट होता है उनको या तो यूनिवर्सिटीज़ से कम फेलोशिप मिलती है या फिर बहुत सारे कॉलेजेस में वो अपने पैसे से पीएचडी करते हैं। और जो है कि जो जेआरएफ निकालते हैं, UGC NET exam क्रैक करते हैं, वो जब एडमिशन लेते हैं तो उनकी फेलोशिप अपने आप स्टार्ट हो जाती है। जेआरएफ इसके लिए अप्लाई नहीं करते हैं। इसमें जो नेट है उनको फेलोशिप कम मिलती है या, या तो फिर बहुत जगहों पर नहीं मिलती है, वो इस नेशनल फेलोशिप में अप्लाई करते हैं। तो प्लीज़ कंफ्यूज मत होइए। अगर फिर भी कोई डाउट है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं, मैं डाउट क्लियरिंग सेशन में आपके डाउट को ज़रूर दूर करूँगी। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑल कैटेगरी में ज़रूर प्रेस कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। Thank you so much for watching my channel. Stay tune until the next video. Take care all of you. Bye bye.